और सदस्यता अभियान में पिछड़ने की गाज कांग्रेस के शोपीस पदाधिकारियों पर गिरने लगी है। शुरुआती युवा कांग्रेस से हुई, जहाँ पर युवा कांग्रेस ने सदस्यता अभियान में निष्क्रियता के मामले में बेमेतरा और कांकेर की जिला कार्यकारिणी को भंग कर दिया है। वहाँ जिला अध्यक्षों को भी हटा दिया गया। तो वहीं युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष पूर्णचंद कोको पाढ़ी के निर्देश पर प्रभारी सचिव अशरफ हुसैन ने आदेश जारी कर दिए हैं। इसमें कहा गया है कि कांकेर और बेमेतरा जिलाध्यक्ष समेत पूरी जिला कार्यकारिणी को तत्काल प्रभाव से भंग किया जाता है। अभी तक कांकेर में पंकज वाधवानी और बेमेतरा में गुलजार अली युवा कांग्रेस के अध्यक्ष थे। बताया जा रहा है कि संगठन ने प्रदेश के इकतालीस अन्य पदाधिकारियों को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। संगठन ने इन पदाधिकारियों को जवाब देने के लिए पाँच दिनों का समय दिया है और कहा जा रहा है कि ये कार्रवाई 28 फरवरी को राजीव भवन में हुई समीक्षा बैठक के वरिष्ठ नेताओं की ओर से जताई गई नाराजगी के बाद की गई है। डिजिटल सदस्यता अभियान की समीक्षा से जुड़े इस बैठक में ये पदाधिकारी मौजूद नहीं थे और उनकी ओर से सदस्यता अभियान में उल्लेखनीय योगदान भी नहीं दिखा। ऐसे में एआईसीसी के सचिव और प्रदेश कांग्रेस के सह प्रभारी डॉक्टर चंदन यादव और प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम दोनों नेताओं ने इस निष्क्रियता पर नाराजगी जताई थी। ऐसे में सोमवार को बैठक में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम ने कहा था कि जो कार्यकर्ता पद लेकर काम नहीं कर रहा है, वो संगठन को नहीं, खुद को धोखा दे रहा है। इसके बाद युवा कांग्रेस के अध्यक्ष पूर्णचंद कोको पीढ़ी ने कहा कि नेतृत्व के निर्देश अनुसार ही काम नहीं करने वाले पदाधिकारियों को बदल दिया जाएगा। वहीं बेहतर काम करने वालों के लिए प्रदेश कांग्रेस में जाने का रास्ता आसान होगा। कांग्रेस ने नवंबर 2021 में सदस्यता अभियान शुरू किया था और उस समय संगठन के चार लाख से कुछ ही अधिक सदस्य थे। ऐसे में कांग्रेस ने 10 लाख सदस्य पार्टी के साथ जोड़ने का लक्ष्य लेकर काम शुरू किया है। उसमें उन लोगों को शामिल किया गया है जो पहले से ही कांग्रेस पार्टी के सदस्य थे। खुद मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel ने फिर से एक बार सदस्यता ली और अभी तक कांग्रेस मुश्किल से 8 लाख सदस्य बना पाई है। काम पूरा नहीं है तो संगठन ने 31 मार्च तक और 3 लाख लोगों को पार्टी से जोड़ने का लक्ष्य तय किया है। और महाशिवरात्रि की शाम छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel और संतों की मौजूदगी में राजिम माघी पुन्नी मेले का समापन हुआ। मंगलवार की शाम को प्रदेश में इस मशहूर तीर्थ स्थल को एक खास सौगात भी दी गई। यहाँ नदी के बीच बने लक्ष्मण झूले यानी सस्पेंशन ब्रिज का मुख्यमंत्री ने उद्घाटन किया है। शिवरात्रि की शाम को इस ब्रिज में की गई लाइटिंग्स के साथ ही बेहद खूबसूरत नजारा देखने को मिला। दरअसल 1200 साल से राज्य में पुन्नी मेला लगता रहता है और तब से ही छोटे स्तर पर ग्रामीण ही कार्यक्रम कर, किया करते थे। लेकिन ये पहला मौका है जब नदी के बीच में बड़ी-बड़ी केबल के सहारे एक ब्रिज तैयार किया गया और इसका बीच का हिस्सा हावड़ा ब्रिज के डिजाइन से प्रेरित है। इसमें दो बड़े आर्च हैं और इसे बेहद ही खास लुक दे रहे हैं। इस ब्रिज के उद्घाटन के मौके पर मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel ने कहा कि संगम के समीप बने इस झूले से राजिम के राजीव लोचन मंदिर से कुलेश्वर महादेव मंदिर और लोमेश ऋषि आश्रम आपस में जुड़ जाएँगे। ऐसे में धार्मिक और आध्यात्मिक नगरी के रूप में प्रसिद्ध राजिम के लिए लक्ष्मण झूला एक बड़ी सौगात है, जो कि तैंतीस दशमलव एक दो करोड़ रुपए की लागत से तैयार किए गए हैं। इस पुल को आम लोगों के लिए खोल दिया गया है, जबकि बघेल ने नए मेला स्थित और नए मेला स्थल के लिए करीब चौवन एकड़ जमीन भी स्वीकृत करने की बात कही। उन्होंने कहा है कि रामवन गमन पथ का राज्य में एक पूर्ण और महत्वपूर्ण पड़ाव है, जहां पर लगातार विकास कार्य किए जाएँगे। इस सस्पेंशन ब्रिज की चौड़ाई तीन दशमलव दो पांच मीटर है तथा लंबाई 610 मीटर है। अब बारिश के दिन भी जब नीचे नदी का बहाव होगा तो लोग ऊपर पुल का इस्तेमाल कर सकेंगे ताकि वो मंदिर जा सके। राजिम माघी पुन्नी मेले में समापन कार्यक्रम के दौरान धर्मस्व मंत्री ताम्रध्वज साहू और राज्य विधायक अमितेश शुक्ल और अभनपुर विधायक धनेंद्र साहू मौजूद रहे। इन सभी ने मिलकर महाआरती भी की। इनमें मुख्यमंत्री समेत सभी अतिथि शामिल हुए। पंडित राम शर्मा ने मंत्रोच्चार किया, जब पंडित संतोष शर्मा आरती करते नजर आए। अब भोपाल के करीब सीहोर में रुद्राष्ट महोत्सव स्थगित होने का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। पुलिस प्रशासन की किरकिरी होने के बाद अब मंगलवार को इस मामले में सरकार की एंट्री हो गई। दरअसल गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने एक बयान दिया, जिसके बाद विपक्ष भी अब सामने आ गया है। गृह मंत्री ने व्यवस्थाओं को लेकर कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा से बात की, तो वहीं भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने भी इस पूरे मामले को लेकर एक ट्वीट किया है और इस दौरान उन्होंने प्रशासन को जिम्मेदार ठहराया। उनका ये कहना है कि ये सरकार की छवि खराब करने की साजिश है। विजयवर्गीय ने सीएम को ये चिट्ठी लिखी और कहा कि सीहोर प्रशासन की अकर्मण्यता से मेरे जैसे सनातनियों को बहुत आघात पहुँचा है। आप सत्रह साल से मुख्यमंत्री हैं, आखिरी ऐसी क्या विपदा आ गई जो पंडित मिश्रा पर दबाव बनवाकर कथा निरस्त करानी पड़ी। आपको बता दें, गृह मंत्री के बयान के बाद पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने ट्वीट कर सरकार को घेरा था, जहां उन्होंने लिखा कि महाशिवरात्रि की पूर्व संध्या शिवराज जी की सरकार, शिवराज जी का क्षेत्र और शिव ज्ञान की गंगा बहाने वाला शिव महापुराण और रुद्राष्ट महोत्सव को सात दिवसीय महायोजन दबाव डालकर पहले दिन ही स्थगित करा दिया गया, क्योंकि प्रशासन लाखों श्रद्धालुओं की व्यवस्था संभालने में असफल साबित है।
साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि एक कथावाचक को आंखों में आंसू भरकर व्यासपीठ से इस सच्चाई को श्रद्धालुओं को बताना पड़े तो इससे शर्मनाक प्रदेश के लिए कुछ और नहीं हो सकता। जो खुद को धर्म प्रेमी बताते हैं वो उनकी सरकार की हकीकत है। बड़ी संख्या में श्रद्धालु नाराज हैं और प्रदेश में इतिहास में ऐसा पहले कभी नहीं हुआ।